निम्नलिखित प्रत्येक के लिए गुणन के अंतर्गत उपयोग किए गए गुण धर्मों का नाम लिखिए। तो इन प्रश्नों में जिन गुणधर्मों का उपयोग किया गया है उसका नाम लिखना है। तो पहला प्रश्न ए, यह है माइनस ग्यारह बटे चौदह गुने माइनस तीन बटे पांच बराबर माइनस तीन बटे पांच गुना माइनस ग्यारह बटे चौदह। तो हम देख रहे हैं कि यहां बायां पक्ष और दायां पक्ष में सिर्फ अंतर यह है कि इसका क्रम बदल दिया गया है। तो यह है गुणात्मक क्रम विनिमय। गुणात्मक क्रम विनिमय। बी नंबर आप देखें, यहां पहले दो में ब्रैकेट है और दाहिनी तरफ ये अंतिम दो में ब्रैकेट है। तो ये गुण है, है हमारा गुणात्मक साहचर्यता। प्रश्न संख्या सी देख रहे हैं, यहां एक से गुना किया गया है, अर्थात गुणात्मक तत्समक का गुण यहां पर प्रदर्शित हो रहा है। गुणात्मक तत्समक। डी नंबर यहां देख रहे हैं माइनस नौ बटे सोलह गुना, और ये इसका व्युत्क्रम है, यहां भी वही है, इसका व्युत्क्रम ये है। तो ये हो गया गुणात्मक व्युत्क्रम का गुणधर्म। गुणात्मक व्युत्क्रम कह सकते हैं या गुणात्मक प्रतिलोम भी कह सकते हैं इसे। ई नंबर पुनः हम देख रहे हैं बी जैसा ही है, ये गुणात्मक साहचर्यता का नियामक है। गुणात्मक साहचर्यता। एफ नंबर में शून्य से गुना हो रहा है और फिर इसका जो उत्तर आ रहा है यह बराबर के आ रहा है, वो शून्य आ रहा है। तो ये गुणात्मक शून्य का जो गुण है वो बता रहा है। शून्य का गुणात्मक नियम।
अर्थात शून्य से जब हम गुना करते हैं तो क्या आता है? शून्य ही आता है, तो ये शून्य का गुण है। प्रश्न संख्या आठ, मान ज्ञात कीजिए। ए नंबर है दो बटे पांच गुना माइनस इक्कीस बटे अट्ठाईस गुना पंद्रह बटे तीस गुना सात बटे माइनस पैंतीस। आइए इसे हल करते हैं पहला वाला प्रश्न। तो एट का ए दो बटे पांच गुना माइनस इक्कीस बटे अट्ठाईस गुना पंद्रह बटे तीस गुना सात बटे माइनस पैंतीस। इसे पुनः लिखते हैं, दो बटे पांच गुना माइनस इक्कीस बटे अट्ठाईस गुना पंद्रह बटे तीस गुना, ये हर में माइनस है, आ, मानक रूप में अंश में होता है, तो इसे मानक रूप में बदल देते हैं, तो माइनस सात बटे पैंतीस। अब हम देखेंगे कि ऊपर नीचे आ, कैसे कटेगा। तो ये देख रहे हैं पंद्रह एका पंद्रह और पंद्रह दूना तीस, ये एक तो हो गया हमारा, ये दो, दो एका दो और ये दो एका दो, ये भी कैंसिल हो गया। आ, अब देख रहे हैं कहां कट सकता है, ये सात एका सात और सात चौके अट्ठाईस। अब यहां पर भी नजर आ रहा है सात तिहाई इक्कीस और सात पचे पैंतीस। कुछ और कटने की संभावना है, ऐसा तो नहीं लग रहा है, चलिए बराबर। अब यहां देख रहे हैं यहां भी माइनस है, यहां भी माइनस है, तो ये हो जाएगा प्लस, और ये है एक गुना तीन गुना एक गुना एक यानी तीन, और ये बटा में हो गया, यहां है पांच गुना चार गुना पांच, तो पांच चौके बीस पचे एक सौ, तो ये हमारा आंसर, आंसर आ गया तीन बटे एक सौ। ठीक इसी तरह से ये प्रश्न बी को भी हल किया जा सकता है, इसे आप स्वयं करें। प्रश्न संख्या नौ, सत्यापित कीजिए कि निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य। आ, इसमें दो प्रश्न हैं, ए और बी। मैं इसका ए नंबर ले रहा हूं। प्रश्न संख्या नौ का ए, दो बटा तीन भाग माइनस आठ बटा नौ बराबर माइनस आठ बटा नौ भाग दो बटा तीन। तो यह हमें सत्यापित करना है कि यह कथन सत्य है अथवा असत्य। इसके लिए हम क्या करेंगे, आ, इसका जो बायां पक्ष है अर्थात एल एच एस उसका मान निकालेंगे और उसके बाद जो दायां पक्ष है यानी आर एच एस इसका मान निकालेंगे और इसके बाद हम देखेंगे कि क्या दोनों का मान आ, समान आता है अथवा नहीं, तभी हम सत्यापित कर पाएंगे कि दिया गया कथन सत्य है अथवा असत्य। तो आइए शुरू करते हैं। L H S equal to दो बटा तीन भाग माइनस आठ बटा नौ, तो ये बराबर होगा दो बटा तीन गुना माइनस नौ बटा आठ। तो ये कटेगा दो एका दो और दो चौके आठ और ये तीन एका तीन और तीन तिहाई नौ। तो ये हमारा मान आ गया माइनस तीन बटा चार। अब आर एच एस का मान निकालेंगे, आर एच एस, तो ये है माइनस आठ बटा नौ भाग दो बटा तीन इक्वल टू माइनस आठ बटा नौ गुना तीन बटा दो। तो ये हो गया दो एका दो और दो चौके आठ और यहां तीन एका तीन और तीन तिहाई नौ। तो ये हमारा आ गया माइनस चार बटा तीन। तो हम देख रहे हैं एल एच एस का मान है माइनस तीन बटे चार और आर एच एस का मान है माइनस चार बटे तीन, अर्थात ये दोनों समान नहीं है। इसलिए आ, आ, चूंकि इसलिए नहीं ये आ, चूंकि L H S is not equal to R H S, अर्थात L H S R H S के बराबर नहीं है, इसलिए दिया गया कथन असत्य है। प्रश्न संख्या दस, बताइए ए है ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। तो ऐसी परिमेय संख्या है हमारी शून्य। अब है बी, परिमेय संख्याएं जो अपने व्युत्क्रम के समान है। आ, ये कौन सी संख्याएं हो सकते हैं? ये है एक, क्योंकि आप इसका हम व्युत्क्रम लेंगे तो ये हो जाएगा एक बटा एक, यानी फिर वही एक हो जाएगा, तो ये एक हो गया। इस ठीक इसी तरह से ये माइनस एक भी हो जाएगा, क्यों? क्योंकि माइनस एक का अगर हम व्युत्क्रम लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक बटा एक, तो ये फिर से माइनस एक आ जा रहा है।
परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान है तो ये शून्य है। क्या परिमेय संख्या भाग के अंतर्गत सदैव संवृत है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। आ, क्योंकि हम ऐसा देख सकते हैं इस तरह से कि अगर ये x है एक परिमेय संख्या आ, या इस तरह से कहते हैं अगर एक परिमेय संख्या है a बटा बी और भाग दूसरी संख्या है शून्य बटा सी, तो देखिए ये क्या हो जाएगा, a बटा बी गुना सी बटा शून्य। लेकिन ये c बटा शून्य क्या है, इसका मान ये परिभाषित नहीं है। तो जब हम इसका गुना करेंगे तो गुना हो, होगा ही नहीं, तो ये परिमेय संख्या नहीं आएगी, तो इसलिए ये सदैव संवृत नहीं है। क्या परिमेय संख्या भाग के अंतर्गत सदैव क्रम विनिमय है? नहीं। आप इसे देख सकते हैं, एक बटा दो भाग दो बटा तीन, तो ये हो जाएगा एक बटा दो गुना तीन बटा दो, ये हो जाएगा तीन बटा चार। और अगर हम इसका क्रम बदल दें, दो बटा तीन भाग एक बटा दो, तो ये हो जाएगा दो बटा तीन गुना दो बटा एक, यानी चार बटा बराबर चार बटा तीन। तो हम देख रहे हैं कि क्रम बदलने पर मान आ, समान नहीं आया, तो परिमेय संख्याएँ भाग के अंतर्गत सदैव क्रम विनिमय नहीं है, ये हो गया नहीं। अब है एफ, क्या परिमेय संख्याएँ भाग के अंतर्गत साहचर्य हैं? नहीं, इसे भी हम सिद्ध कर सकते हैं आसानी से, नहीं। क्या हम एक को शून्य से भाग कर सकते हैं? आ, देखिए एक को अगर हम शून्य से भाग करते हैं तो ये अभी तक परिभाषित नहीं है, ये परिभाषित नहीं है, तो ये भी हमारा आंसर आएगा नहीं।
प्रश्न संख्या ग्यारह, रिक्त स्थानों को भरिए। ए नंबर है शून्य का व्युत्क्रम, तो हम जानते हैं कि शून्य का व्युत्क्रम नहीं होता है। संख्याएँ खाली स्थान तथा खाली स्थान स्वयं के व्युत्क्रम है, तो ये एक और माइनस एक, ये दोनों ऐसी संख्याएँ हैं जो स्वयं के व्युत्क्रम होते हैं। परिमेय संख्या तथा उनके व्युत्क्रम का गुणनफल हमेशा एक होता है। दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा परिमेय संख्याएँ होती है। परिमेय संख्याएँ। आ, किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम धनात्मक होता है। अब देख लीजिए, एक धनात्मक परिमेय संख्या है एक बटा तीन, तो इसका जो व्युत्क्रम होगा वो क्या होगा, तीन बटा एक। या एक और देखते हैं, दो बटा पांच, तो इसका व्युत्क्रम क्या होगा, पांच बटा दो, तो यह हमेशा धनात्मक होगा। ठीक इसी तरह से ये एफ नंबर है, किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम ऋणात्मक होगा। एक बटा एक्स का व्युत्क्रम क्या होगा, ये एक्स होगा। किसी परिमेय संख्या का शून्य से विभाजन क्या हो सकता है ऐसा? मान लीजिए ये पांच बटा शून्य है, तो हम जानते हैं कि ये परिभाषित नहीं है, ये संभव नहीं है, तो ये हो गया संभव नहीं। प्रश्न संख्या बारह, उत्तर दीजिए, क्या माइनस एक पूर्णांक एक बटे आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटे नौ है, क्यों अथवा क्यों नहीं? तो हम यहां पर प्रत्यक्ष रूप से देख रहे हैं कि यह जो संख्या है माइनस एक पूर्णांक एक बटे आठ, ये ऋणात्मक है और ये आठ बटा नौ धनात्मक है। तो हम लोग जानते हैं कि ऋणात्मक संख्या का, ऋणात्मक परिमेय संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम भी ऋणात्मक होता है, तो इसलिए माइनस एक पूर्णांक एक बटे आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटे नौ नहीं है, तो इसका उत्तर हो जाएगा नहीं।
अब दूसरा प्रश्न है, क्या तीन पूर्णांक एक बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम शून्य दशमलव तीन है, क्यों अथवा नहीं? तो तीन पूर्णांक एक बटा तीन, तो इसे अगर हम आ, सरल करेंगे तो ये हो जाएगा तीन तीन नौ एक दस बटा तीन, और दस बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम ये बराबर हो जाएगा तीन बटा दस, अर्थात ये शून्य दशमलव तीन। तो ये तो है हाँ, इसका उत्तर हो जाएगा हाँ। क्या शून्य दशमलव चार का व्युत्क्रम पांच बटे दो है? आइए इसे भी चेक करते हैं। शून्य दशमलव चार अर्थात चार बटा दस, तो इसका व्युत्क्रम जो हो जाएगा ये हो जाएगा दस बटा चार, यानी इसे अब हम दो से काटते हैं तो दो पचे दस और दो दूनी चार, तो ये पांच बटा दो, तो ये भी है हाँ। अब है छह बटे तेरह को माइनस सात बटे सोलह के व्युत्क्रम से गुना करने पर कितना होगा? तो आइए यहीं पर गुना करते हैं। छह बटा तेरह, इसको गुना करना है माइनस सात बटे सोलह के व्युत्क्रम से, तो माइनस सात बटे सोलह का व्युत्क्रम होगा माइनस सोलह बटे सात, और इसे गुना कर रहे हैं तो ये माइनस छियानवे बटा इक्यानवे आ गया, तो यहां पर आ गया माइनस छियानवे बटा इक्यानवे, ठीक है, नाइन्टी वन। अब यह है ई नंबर, पांच बटे सात जोड़ दो बटे सात गुना पांच का मान क्या होगा? आइए इसे भी हल करते हैं। तो पहले ब्रैकेट की क्रिया की जाएगी, तो ये हो जाएगा सात बटा सात और ये गुना पांच, तो सात बटा सात हो गया एक गुना पांच, तो ये आ गया हमारा पांच। अब एफ नंबर है, यहां पर लिख दे रहे हैं पांच, शून्य बटे दो का व्युत्क्रम क्या होगा? अगर शून्य बटे दो का व्युत्क्रम करेंगे तो ये हो जाएगा दो बटा शून्य, लेकिन हम जानते हैं कि ये परिभाषित नहीं है। तो यहां पर हम यहां क्या लिखेंगे इसका आंसर, परिभाषित नहीं।